नमस्ते विवान, थैंक योल सो माज फॉर क्लिकिंग इन और आप सभी का स्वागत है इस चैनल के एक बिल्कुल ही नए सीरीज में जिस सीरीज का नाम है आटो ग्यान और यहां पर आपको ऐसे वीडियो देखने मिलेंगे जो की बहुत ही जादा कॉमेंली आस्ट क्वेश्च अपनी अलोई वील्स दोस्तों यह एक बहुत ही कॉंट्रेडिक्टरी ट्रॉपिक है और इस मैटर में खाईली यही कहा जा सकते है तो इच इट्स ओन बिकॉस ओईम अलोई वील के अपने काफी सारे फाइदे और अपने नुकसान है और आफ्टर मार्केट अलोई वील्स क उनका सबसे पहला फाइदा यह है कि कॉलिटी दोस्तों जब भी आप एक ओरिजनल एक्विप्मेंट बैनुफैक्टर यह एक जन्वेन अक्सेसरी यहां कंपनी फिटेड अलोई वील्स परचेस करते हैं तो कॉलिटी इस गैरेंटीड बिकॉस यह अलोई वील्स प्रॉपर क्रॉपर यहां किका सबस्तिर आउन भी अलोई हमेस्ट आप देमेगा धूत आपकोगनाई गारीफेस कर दोस्तों अशन सब्सक्राइब करदा तो जाते आपको चार्व एलोई वील्स नहें लेने की जरूरत नहीं है तीसरा फाइदा दोस्तो OEM Alloy Wheel का ये है कि जब भी आप OEM Alloy Wheel लगाते हैं अपनी Lower Variant गाड़ी में तो दोस्तो आपकी गाड़ी का एक जो लुक होता है वो बिल्कुल ही एक Top Model वाली गाड़ी का लुक बन जाता है. चौथा दोस्तो OEM Alloy Wheel का फाइदा ये है कि जब भी आप Alloy Wheel लगाते हैं तो अगर आप After Market Alloy Wheel लगाते हैं तो हो सकता है कि उसकी Resale गाड़ी की Resale Value में वो Depreciate करें बट अगर आप OEM Alloy Wheel लगाते हैं क्यूंकि आपकी गाड़ी Top Model जैसे दिखती है तो ये आपकी गाड़ी के Resale Value में जड़ा भी Interfair नहीं करता है तो दोस्तो ये थे चंद Points और Pros या मैं कहूंगा फाइदे OEM Alloy Wheel लगाने के अभी हम बात करते हैं After Market Alloy Wheel के क्या फाइदे हो सकते हैं दोस्तो सबसे पहला फाइदा है पैसों की बचट मतलब जो After Market Alloy Wheels हैं वो काफी जादा सस्ते होते हैं as compared to the OEM Alloy Wheels ये फाइदा भी है और ये की सबसे नुकसान भी है बेकॉस सस्ता हमेशा अच्छा नहीं होता सस्ते का मतलब कहीं ना कहीं quality भी डिटोरियेट की गई हो सकती ह है सेकेंड दोस्तों फाइदा After Market Alloy Wheels का है कि आपको बहुत सारी varieties और बहुत सारे options मिलते हैं मतलब बेहिसाब आपको options मिल जाते हैं After Market Alloy Wheels में और बेहिसाब varieties मिल जाती है अगें दोस्तों ये patterns और varieties का एक और disadvantage ये है कि कभी कबार pattern इतने जादा complex होते हैं कि जब भी गाड़ी कोई speed baker से जाती है या कभी कोई high impact होता है तो ये alloy wheels definitely crack हो जाते हैं मैं ये नहीं कहूँगा कि OEM alloy wheels crack नहीं होते हैं OEM alloy wheels crack होते हैं बट वो उन aftermarket alloy wheels से जादा force को resist कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं OEM alloy wheels के क्या नुकसान होते हैं दोस्तों as such कुछ major नुकसान नहीं है बस हाँ एक चीज़ है कि ये आपको aftermarket alloy wheels से जादा expensive पड़ेंगे पर दोस्तों मेरी राय में अगर आपको थोड़ा सा पैसा जादा खर्च करके आपको अगर safety, peace of mind, quality, assurance और एक tested product मिल रहा है, so it is worth the investment. अभी बात करते हैं दोस्तों aftermarket alloy wheels का क्या नुकसान है? तो दोस्तों सबसे पहला उसका नुकसान यही है कि अगर आपका कोई alloy wheel damage या तूट जाता है तो कई बार आपको कोई-कोई retailers एक single piece भी retail कर देंगे पर कई बार ऐसा होता है कि आप आपको एक पूरा सेट लेना पड़ता है और एक पूरा सेट रिप्लेस करना पड़ता है यहां तो आपको वापिस अपने steel rims लगाने होते हैं second दोस्तों जो aftermarket alloy wheels का नुकसान यह है कि कई बार यह properly weight wise calibrated नहीं होते हैं, in the sense आपके steel rim से जादा वजन alloy wheel में होता है और अगर alloy wheel का मतलब ही है कि lightweight and fuel efficient और heat dissipation है उसको सब काम मिलाना जहां आपका alloy wheel heavy हो गया, वहीं के वहीं आपकी average effect कर जाती है, vehicle average second दोस्तों आपका steering भी आपको hard feel हो सकता है, तीसरा जो suspension action है गाड़ी का, वो suspension action में भी problem हो सकता है और आपके entire suspension setup पर काफी जादा stress पर सकता है due to excessive weight on the wheels तो दोस्तों ये था first episode of the auto gyan series जिसका नाम था aftermarket alloy wheels versus OEM alloy wheels comment करके जरूर बताइए ये video आपको कैसा लगा और अगर आप future में ऐसे ही videos देखना चाहेंगे तो अगला video दोस्तों auto gyan का आप क्या देखना चाहेंगे, differences between या आपकी कोई suggestion या कोई राय होगी तो उसे जरूर comment में करें, मैं जरूर कोशिश करूंगा उसके उपर एक video बनाने की with that said, it's time for me to sign out, this is Vinay signing off, never stop dreaming, I'll see you in the next one **IMBASSR con BKD L Whatever is in the second one, this will be an Altyazoo more than one, this is Vinay signing off the train with the police and you'll see you in the next one झाल झाल